Hey guys welcome to our channel my name is Afsar and you watching technical Afsar YouTube channel. तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा whatsapp का न्यू अपडेट जो कि है आपके whatsapp वेब से रिलेटेड। इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाकर आप लोगों को डिटेल में इस अपडेट के बारे में समझाया है, बताया है, बट इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा क्या ये अपडेट आपके लिए आप नुकसानदायक हो सकता है या फिर यूजफुल हो सकता है, इसके बारे में इस वीडियो के अंदर बात करेंगे और किस तरीके से अपडेट आपको कहां पर देखने को मिलता है, किस काम में आता है, वो भी मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो गाइस यहाँ पर whatsapp ने अभी हाल फिलहाल के अंदर एक फीचर लॉन्च किया है जिसका नाम है whatsapp वेब, जिसका नाम अभी उसने चेंज करके link a device रख लिया है, क्योंकि पहले से आपको whatsapp के ऊपर whatsapp वेब का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसकी मदद से आप अपने whatsapp को अपने पीसी के अंदर स्कैन करके यूज कर सकते हैं सेम अकाउंट, और उसको पूरी तरीके से आप मैनेज कर सकते हैं। तो अब यहां पर चेंज कुछ भी नहीं हुआ है, बल्कि यहां पर एक एक्स्ट्रा सिक्योरिटी इसके अंदर ऐड कर दी गई है। पहले इस फीचर का मिसयूज किया जाता था और आपके whatsapp को कोई भी स्कैन करके अपने मोबाइल के अंदर भी चला सकता था, बट अब इस फीचर के आने के बाद आपका whatsapp कोई भी नहीं चला पाएगा। यहां पर आपको एक्स्ट्रा सिक्योरिटी मिल जाएंगी। अब वो किस तरीके से मैं आपको बताऊंगा। तो जैसे कि पहले आप, आपको अगर समझो मेरा whatsapp अगर यूज करना है तो आप सिंपली अपने मोबाइल के अंदर एक एप्लीकेशन यूज करते थे जिसका नाम WhatsApp क्यूआर कोड स्कैन ऐसा कुछ भी होता है। तो उसके थ्रू आप सिंपली मेरे whatsapp के क्यूआर कोड को स्कैन करके आपके मोबाइल के अंदर मेरे whatsapp को चला सकते हैं। बट अब ये जो न्यू अपडेट आया है link a device का, इसके अंदर अब एक फीचर को whatsapp ने ऐड किया है जिसका नाम है फिंगरप्रिंट लॉक, या फिर अगर आप एप्पल यूजर है तो वहां पर आपको face lock, face ID lock का ऑप्शन मिलता है। अब इस ऑप्शन के अंदर होता यह है कि आप अगर मेरा whatsapp स्कैन करना चाहेंगे मेरे मोबाइल से, तो जब तक मेरा फिंगरप्रिंट आपके पास नहीं रहेगा तब तक मैं आ, मतलब मेरे मोबाइल से आप खुद के whatsapp क्यूआर कोड को स्कैन नहीं कर सकते हैं। इसका मतलब कि अब whatsapp इतना ज्यादा सेफ हो, सेफ हो गया है कि आपकी इजाजत के बिना आपके whatsapp के क्यूआर कोड को कोई भी स्कैन नहीं करता है। बट इसके लिए शर्त है कि आपने अपने मोबाइल के अंदर अपने whatsapp को फिंगरप्रिंट लॉक से लॉक लगाया हो। अगर आपने अपने whatsapp को लॉक नहीं लगाया है, अगर आपने अपने फिंगरप्रिंट का यूज नहीं किया है, तो फिर ये फीचर आपके किसी भी काम का नहीं है। तो ये link a device एक अलग फीचर है और इसके अलावा और भी whatsapp के ऊपर शायद एक फीचर आएगा जिसका नाम रहेगा लिंकेड डिवाइस। तो अब देखते ये है कि क्या ये फीचर और वो फीचर सेम है या फिर नहीं। जहां तक मुझे लग रहा है कि लिंकेड डिवाइस का जो मैं आपसे बात कर रहा था इसके पहले कि लिंकेड डिवाइस वाला एक अपडेट आने वाला है, शायद यही वो अपडेट है, यही वो फीचर है। बट अभी के लिए whatsapp वेब को ही यहाँ पर मॉडिफाई करके उसके अंदर link a device नाम लगाकर यहाँ पर हमें एक्स्ट्रा सिक्योरिटी का ऑप्शन दिया गया है। और whatsapp ने यहाँ पर क्लियरली बताया है कि जो भी हमने यहाँ पर चेंजेस किए हैं और जो भी हम हमारा बायो, आपका बायोमेट्रिक ले रहे हैं वो हम हमारे सर्वर के ऊपर स्टोर नहीं करेंगे। आपकी कोई भी पर्सनल इंफॉर्मेशन, आपका फिंगरप्रिंट, आपकी फेस आईडी हमारे पास स्टोर नहीं रहेंगी। क्योंकि whatsapp को क्लियर करना बहुत ज्यादा जरूरी था, क्योंकि whatsapp ऑलरेडी काफी ज्यादा विवादों में घिरा है।
तो बस इस अपडेट के अंदर इतना ही। अगर आपका इससे रिलेटेड कोई भी अगर क्वेश्चन है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर पूछ सकते हैं। एंड अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जोर से प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके की इंटरेस्टिंग एंड हेल्पफुल वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली लाता रहता हूँ। And thanks for watching, bye bye.